श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश।
श्रीनाथ जी गुरु जी को आदेश, सभी मित्रों को आदेश आदेश। मैंने अपने पिछले वीडियो में बोला था कि मैं एक वीडियो बनाऊंगा सुरक्षा के ऊपर, रक्षा के ऊपर। तो आज मैं आपको एक मंत्र बताऊंगा जो कि अभेद है। एक चार अक्षर का मंत्र है और अगर एक रात आप sadhna कर लो मसान में तो इसका कोई तोड़ नहीं है, कोई काट नहीं हो, कोई aghori हो, कोई तांत्रिक हो, उसकी क्रिया आप पे काम नहीं करेगी। हम लोग महादेव की sadhna करते हैं, Kali की sadhna करते हैं, सिद्धिदात्री की sadhna करते हैं, क्योंकि उनकी sadhna के बिना कोई सिद्ध नहीं होता। महादेव भी सिद्धिदात्री की sadhna से ही सिद्ध हुए थे। लेकिन कलयुग में दो देव प्रत्यक्ष हैं, जिसमें हमारे Bhairava बाबा हैं। तो Bhairava बाबा का sadhna तो हम लगभग सभी तांत्रिक aghori करते हैं, मध्य से मीन से इनका sadhna होता है और इनके काफ़ी साबर मंत्र हैं जो हम प्रयोग भी करते हैं। लेकिन Bhairava बाबा के अलावा एक और ऐसे देवता हैं जो कलयुग में प्रत्यक्ष रूप में भ्रमण करते हैं। कलयुग में सारे देवता भ्रमण नहीं करते, राम कृष्ण सब देव हैं, लेकिन ये कलयुग में पृथ्वी पर भ्रमण नहीं करते। भ्रमण करते हैं Bhairava बाबा और साथ में भ्रमण करते हैं हमारे श्री हनुमान जी, पंचानन हनुमान। आप देखोगे कि अभी जितने भी तांत्रिक हों, aghori हों, वो Bhairava और Kali sadhna करते हैं, लेकिन हनुमान की sadhna एक ऐसी sadhna है जो कि तुरंत फल भी देती है और एक मजबूत बॉर्डर बनाती है आपके चारों तरफ। तो हनुमान जी की sadhna Aghor और तंत्र में कैसे, ब्रह्मचारी वैष्णव? तो मैं बताऊं कि हनुमान जी का एक अघोर रूप भी है और हनुमान जी का जो मसानी मंत्र है वो हनुमान के साबर मंत्र से अलग है, हनुमान जी के साबर मंत्र से अलग है। चार अक्षर का मंत्र है। अगर आप एक रात बैठ करके श्मशान में ये sadhna कर लो तो श्री रामचंद्र की दुहाई है कि आप पे अगर कोई भी तंत्र, कोई भी मंत्र, कोई भी यंत्र काम कर जाए तो श्री राम की दुहाई। तो कैसे करते हैं ये sadhna? ये sadhna मसानी sadhna है। तो आपको इस sadhna के लिए मसान जाना होगा, आपको साथ में ले जाना होगा एक सरसों तेल का दिया, धूप, अगरबत्ती नहीं जलाते हैं, और एक आ, कारण का बोतल, कारण मतलब शराब। दो तीन चीज़ें इसमें ध्यान देने वाली हैं कि अगर आपके किसी गुरु ने सिखाया है कि श्मशान में जाने से पहले थप्पड़ बजाए, क्या बोलते हैं उसको, क्लैप करें, या आ, कुछ लोग वहाँ जा कर के नाद बजाते हैं, तो ऐसी क्रियाएं नहीं करनी चाहिए मसान जाने से पहले, क्योंकि मसान आपका क्षेत्र नहीं है। आप जिनको भगाने के लिए ये तालियां बजाते हैं या <clears throat> आदेश लेते हैं या नाद बजाते हैं, उन्हीं के माध्यम से आपका काम होता है और वही ए, वही शक्तियाँ आप जिस भी शक्ति की आराधना कर रहे हो उन तक संदेशवाहक होते हैं। तो आप हाँ, ये आप कर सकते हो कि अपना देह को देह को या शरीर को बांध लीजिए अगर आप श्मशान जा रहे हैं तो। शरीर को बांधने के लिए तो बहुत साबर मंत्र हैं। सबसे आसान साबर मंत्र अगर आपको तुरंत में करना है तो एक हाथ हथेली में थोड़ी थोड़ा पानी ले लें और उसको शरीर पर छींट लें, ओम रक्ष रक्ष पवित्र वज्र भूमि रक्ष स्वाहा बोलकर। इतने भी, भी पेट ना भरे मन ना भरे डर है तो फिर सतनाम आदेश गुरु जी के ओम गुरु जी दे बंधो मन बंधो पीड़ा बंधन चार सोलो सती डाकनी जोगनी बंधो दिए लोहार गलाए हार ए घर भेगे जे जो नाशे ईश्वर महादेव त्रिशूल भेगे गए तार बुके लाग तार बुके लाग तार बुके लाग। ये मंत्र आपको तीन बार पढ़ना है। पहला बार पढ़े तो शरीर को फूकना, दूसरे बार पढ़े फिर शरीर को फूकना, तीसरे बार पढ़े तो फिर शरीर को फूकना। अच्छा, ये <laughs> मंत्र जो मैंने दिया है ये आप फूक के निकलना। आप ऐसा नहीं कि आप पहुंच गए श्मशान और उसके बाद देह बंधो मन बंधो पीड़ा बंधन सार कर रहे हो, ठीक है। ये सिर्फ इसलिए आपको मंत्र बताया ताकि अगर आपको ऐसा भय लगता है, भय है आपके मन में कि कोई आत्मा आपको छू देगी या ऐसा कुछ, तो ये मंत्र आप करके जाए। अगर आप निर्भीक हैं, आप अघोर हैं, तो फिर आपको बंधन करने का आवश्यकता नहीं होता है। दूसरा विषय, अगर आप गुरु मुख हैं तो भी बहुत ज़्यादा बंधन का ज़रूरत नहीं होता, क्योंकि किसी भी मंत्र को करने से पहले आप गुरु मंत्र का जाप करते हैं तो सुरक्षा आपो आप हो जाती है। तो आते हैं sadhna पे। इस sadhna को कैसे करेंगे? इस sadhna को करने के लिए सबसे पहले जो तेल का दीपक है उसको जलाइए, धूप जलाइए, और जो मरघट है, ठीक है, मरघट में जहाँ पे चिता जलती है वहाँ पे, वो किसी भी दिशा में हो, आप वहाँ जा कर के दिया को रख दें और धूप जलाएं, ठीक है, प्रणाम करें वहाँ। फिर कारण या शराब का बोतल खोलें और शराब के बोतल को खोल करके ज़मीन पर तीन बार गिराएं और बोलिए चेत चेत मसानी सीताराम, जो बजरंगबली के ईष्ट है। तो चेत चेत मसानी सीताराम आप बोलिएगा तो आपको लगेगा सीताराम मसानी कैसे। तो माँ तारा के बारे में कहा जाता है कि जब आप चेत चेत मसानी सीताराम बोलते हो तो माँ तारा अवतरित होती है या जागृत होती है और मसानी रूप वही है इन दोनों का। उसके बाद हम करेंगे मंत्र का जाप। <clears throat> हाथ में अपना रुद्राक्ष का माला आप ले लें और रुद्राक्ष के माला पे मंत्र होता है। अगर आपको रुद्राक्ष के माला का मंत्र नहीं पता तो हाथ में रुद्राक्ष का माला ले, उसके बाद बोले सतनाम आदेश गुरु जी के ओम गुरु जी मुख्य ब्रह्मा मध्य विष्णु लिंग नाम महेश्वर सर्वदेव नमस्कारम रुद्राक्षाय नमो नमः। अगर आप रुद्राक्ष धारण करते हैं, उसी रुद्राक्ष से पूजा करते हैं, तो खोलते और पहनते समय ये मंत्र आपको बोलना चाहिए। उसके बाद उस रुद्राक्ष से जाप शुरू करें। देखो, अघोर में जाप गिनती से नहीं होता है, लेकिन मन क्या है, बहुत चंचल है। तो आप अगर बिना माला के जाप करोगे तो मन होगा कि दस गिनती के बाद उठ जाए, बीस गिनती के बाद उठ जाए। तो इस चंचल मन को संभालने के लिए बस रुद्राक्ष का हम लोग प्रयोग करते हैं। ऐसे गिनती नहीं होती है अघोर और तंत्र में, आप जितना कर लो उतना लाभकारी होता है। तो ये आप सिर्फ एक दिन करेंगे। मंत्र क्या है? हनुमान जी का मसानी मंत्र है ओम मरकट मरकटाय स्वाहा। ओम मरकट मरकटाय स्वाहा। फिर से सुनिए, ओम मरकट मरकटाय स्वाहा। रोज इसका जाप करना। अगर गिनती से कर रहे हो तो कम से कम इतना करना कि सवा घंटे तक आप जाप करो इसका, ठीक है। ये इक्कीस दिन तक आप करोगे। कुछ अनुभूतियां होंगी, थोड़ा डर लगेगा, ऐसा लगेगा कोई पीछे से आ गया, ऐसा लगेगा कि कोई भगाने की कोशिश कर रहा है। डरना नहीं है, क्योंकि साक्षात मसानी आपके साथ रहेंगे और आपकी रक्षा करेंगे। एक बार जब ये sadhna पूरी हो जाए तो इसका दशांश हवन करना उसी मसान में जहाँ पे इसको सिद्ध किया, और उसके बाद रोज एक माला इसका जाप करना घर से निकल कर, घर में बैठ के इस मंत्र का जाप करना उचित नहीं रहेगा। तो घर से निकल गए, कहीं भी बैठे हुए हैं तो मन में 108 बार जाप लिया, ओम मरकट मरकटाय स्वाहा। उसके बाद कोई तांत्रिक, कोई अघोरी आपका बाल बाका नहीं कर सकता। यह अभेद मंत्र है।
जिनको हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है बेसिक sadhna सीखने के लिए, वो nine four three one one eight eight five eight five पर जुड़ सकते हैं। ये एक व्हाट्सएप ग्रुप है, इसमें आपको हम जो sadhna का शुरुआती आयाम है वो बताएंगे, जिसमें आसन, बंधन, यंत्र बनाना, मंत्र बोलना, ये सब आता है। जिनको मुझसे अपॉइंटमेंट लेना है वो nine four three one one eight eight five पर ले सकते हैं, या फिर call me for app download करेंगे, उसमें Rudranath at C M four अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फ़ोन कर सकते हैं। भगवान Bhairava आपकी इस sadhna में सहायता करें और रक्षा करें, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश, Alakh Aadesh!